हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज के वीडियो में आज हम लड़का होने के बहुत ही सटीक लक्षणों के बारे में बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, अगर आप प्रेग्नेंट हैं और आपकी बेटियां हैं तो आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि हमारी दादी नानी अक्सर ऐसे लक्षणों के बारे में बातें बताती हैं जो खास करके बेटा होने के टाइम पर देखने को मिलते हैं। तो वो कौन से लक्षण होते हैं जो खास करके लड़का होने के टाइम पर दिखते हैं, तो ये जानने के लिए आप वीडियो को मिस बिल्कुल भी ना करें, पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले बस आप लोगों से छोटी सी गुजारिश है दोस्तों, अगर आप लोग पहली बार चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आप लोगों को एक ज़रूरी बात ज़रूर बताना चाहूँगी। दोस्तों वीडियो बनाने का मतलब बेटा बेटी में भेदभाव करना बिल्कुल भी नहीं है। तो वीडियो सिर्फ आप अपनी उत्सुकता कम कर सकती हैं वीडियो को देखने के बाद, लेकिन आप इस वीडियो को गलत तरीके से बिल्कुल भी ना देखें, क्योंकि हमारा उद्देश्य बेटा बेटी में भेदभाव करना नहीं है। तो चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। दोस्तों अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के टाइम पर अगर आपके आ, कमर में बहुत ज़्यादा दर्द होता है, देखिए क्या होता है, कभी-कभी जब हम प्रेग्नेंट होते हैं तो हमारे कमर में बहुत ज़्यादा तेज़ दर्द होने लगता है। तो अगर आपके प्रेगनेंसी के टाइम पर कमर में बहुत ज़्यादा पेन होता है तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि आपने बेबी बॉय को कंसीव किया हुआ है। हालांकि अगर ज़्यादा देर तक किसी भी स्थान पर ज़्यादा देर तक खड़ी रहेंगी तो भी आपको कमर में दर्द की प्रॉब्लम हो सकती है। तो अगर आप ऐसा कुछ भी काम नहीं कर रही फिर भी आपको पेन कमर में हो रहा है तो दोस्तों ये बेबी बॉय होने का संकेत होता है। तो चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं दूसरे लक्षण के बारे में। दोस्तों अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी की अवस्था में अगर आप अपने सपने में, जी हाँ दोस्तों, अगर आप अपने सपने में भगवान श्री कृष्ण को देखती हैं तो ये साक्षात्कार पुत्र प्राप्ति का संकेत माना जाता है। जी हाँ दोस्तों, कृष्ण भगवान को सपने में देखना खास करके गर्भवती महिलाओं के लिए बहुत ही शुभ संकेत होता है, क्योंकि जो कृष्ण भगवान होते हैं वो साक्षात लड़के का संकेत होते हैं। तो ऐसा माना जाता है कि जिन गर्भवती स्त्रियों को कृष्ण भगवान जी सपने में दिखाई देते हैं तो ये बहुत ही शुभ फल होता है, बहुत ही शुभ संकेत होता है और साक्षात्कार पुत्र प्राप्ति का संकेत होता है। तो चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं नेक्स्ट लक्षण के बारे में। दोस्तों अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के टाइम पर अगर आपकी नाभि जो लाइन है, ध्यान से सुनिएगा, अगर आपकी नाभि लाइन नीचे से बिल्कुल, नाभि रेखा है वो नीचे से बिल्कुल सीधी है, कहीं से भी टेढ़ी नहीं है, ऊपर से भी सीधी है, नीचे से भी सीधी है और बहुत ज़्यादा काली है। किसी किसी महिलाओं की बहुत ज़्यादा काली होती है तो किसी किसी महिलाओं की बहुत ज़्यादा लाइट होती है, कभी-कभी ये पता भी नहीं चलती है। तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जिन महिलाओं ने बेबी बॉय को कंसीव किया होता है तो उनकी जो नाभि लाइन होती है वो बहुत ज़्यादा डार्क होने लगती है और सीधी जाने लगती है, मतलब सीधी होती है बॉय के टाइम पर। तो ये जो लक्षण है वो अगर आप, आप में मैच कर रहा है तो हमें आप कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं नेक्स्ट सिम्टम के बारे में। तो दोस्तों अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के टाइम पर शुरुआती महीनों से ही आपको उल्टियाँ बिल्कुल भी नहीं हुई हैं, ये खास लक्षण है दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। अगर आपको शुरुआती जैसे आपकी प्रेगनेंसी कंफर्म हो जाए और आपको बिल्कुल भी उल्टी नहीं हुए, तीन चार महीने तक कोई भी उल्टी शुरुआत में बिल्कुल भी नहीं होती है, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जिन गर्भवती स्त्रियों को उल्टियाँ नहीं होती हैं तो ये बेबी बॉय होने का संकेत होता है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको उल्टियाँ नहीं होती हैं तो ये लड़का होने का लक्षण माना जाता है। तो चलिए दोस्तों आप जान लेते हैं नेक्स्ट लक्षण के बारे में। दोस्तों अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के टाइम पर अगर आपके नाखूनों में बहुत ज़्यादा चेंजमेंट देखने को मिल रहा है, आपके नाखून बहुत ज़्यादा टूटने लगे हैं, जी हाँ दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, आपके नाखूनों में बहुत ज़्यादा परिवर्तन देखने को आपको मिला हो, आपके नाखून बहुत ज़्यादा टूटने लगे हों, तो दोस्तों ऐसा माना जाता है ये पुत्र प्राप्ति की ओर इशारा करता है। ऐसे बॉय के टाइम पर देखने को ज़्यादा मिलता है। अगर आप में इनमें से दोस्तों कोई भी लक्षण नज़र आ रहे हैं ना तो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों अगर आपकी सेकंड प्रेगनेंसी है और आपके पहली प्रेगनेंसी में कौन-कौन से लक्षण दिखाई दे रहे थे वो आप शेयर हमसे कर सकते हैं और उनसे भी हम थोड़ा अनुमान लगा सकते हैं। सिर्फ अनुमान लगा सकते हैं, लेकिन दोस्तों कभी भी इन लक्षणों को देखकर हंड्रेड परसेंट श्योर इसलिए नहीं होना क्योंकि हर महिला की बॉडी अपने अपने हार्मोन्स के ऊपर डिपेंड करती है। कभी-कभी ये लक्षण सही साबित हो सकते हैं तो कभी-कभी ये लक्षण गलत भी साबित हो जाया करते हैं, क्योंकि इन लक्षणों का कोई भी साइंटिफिकली प्रूफ नहीं होता है। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर ये दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और किसी टॉपिक पर।